तो चलिए दोस्तों, गणित के बाद अब साइंस की बारी है दोस्तों। 80 में 80 लाना है सभी को, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और दोस्तों, और Bihar board के द्वारा जारी ऑफिशियल Question Paper है, इसलिए एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट और यहाँ से सारे क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। जितने भी छात्र मैट्रिक हैं दोस्तों, तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों में, ताकि सभी छात्र इस वीडियो की मदद से चालीस में अस्सी में चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाएंगे, ठीक है ना। तो इस वीडियो को वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए। और जितने भी छात्र चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब बटन होगा, उसको प्रेस करके साथ में ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे हम लोग इसका न्यू पार्ट लेकर आएंगे दोस्तों, next video social science, science, Hindi, English जितने भी है दोस्तों अभी एग्जाम, सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे एग्जाम से, है ना, जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे लेकर आने वाला हूँ। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके बताइएगा दोस्तों मैथ्स का क्वेश्चन आप लोगों को कैसा गया, मैथ्स का पेपर, ठीक है ना। चलिए एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा, ठीक है ना। वीडियो के Description में आपको लिंक दे दूंगा दोस्तों, जहां से आप लोग प्रैक्टिस सेट कर सकते हो और इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। चलिए एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, समय कम है दोस्तों, जितना प्रैक्टिस करना है कर लीजिए, ठीक है ना। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया कि किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सभी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसके साथ चले जाएंगे, अवतल दर्पण। अवतल दर्पण का जो फोकस दूरी होता है दोस्तों ऋणात्मक होता है, मतलब निगेटिव में लेते हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा। और लेंस पूछा जाएगा, उत्तल लेंस की दोस्तों, उत्तल लेंस पूछा जाता है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी क्या होती है, तो वो पॉजिटिव होता है ना। उत्तल लेंस की, उत्तल लेंस की याद रखिएगा दोस्तों, पूछा जाता है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी पॉजिटिव होती है, यानी तो अवतल दर्पण पूछा जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या आर में क्या संबंध है, तो एफ बराबर R by two is the right answer, option number B के साथ चलना है। समय कम है दोस्तों, इसलिए हम लोग थोड़ा सा फास्ट करते हैं, ठीक है ना। कहा गया थर्ड नंबर कि समान दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है, तो समान दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर, मतलब 25 जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, 25 आपका सीएम मतलब सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी के साथ चले जाएंगे, राइट हो जाएगी आपका। अगला प्रश्न, कहा गया कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग या फिर वर्ण किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है। तो हम लोग को पता है दोस्तों, अगर कोई प्रिज्म यहाँ से जाता है, ठीक है ना, और सात रंगों में विभक्त हो जाता है, ऊपर में लाल रहता है दोस्तों, नीचे में आपका बैंगनी रहता है, मतलब भिबज्योर, याद है ना, बैजाना पीनाला। तो सबसे कम झुकने वाला यहाँ पे लाल हो जाएगा, ऊपर में जो रहेगा सबसे कम झुकेगा, नीचे जो आएगा सबसे ज़्यादा झुकेगा। ऑप्शन नंबर सी के साथ चल जाएंगे, सबसे ज़्यादा क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा यही झुकता है, ठीक है ना, और सबसे कम ये, सबसे कम दोस्तों आपका बैंगनी झुकता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी के साथ चलना है चार का। अगला प्रश्न, कहा गया है कि मानव आंख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि जो होती है वो क्या होती है, तो मानव आंख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि जो होती है दोस्तों वो होता है आपका वास्तविक और उल्टा। क्या होता है, वास्तविक और उल्टा। ऑप्शन नंबर बी के साथ चल जाना हमको। अगला प्रश्न, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। क्या क्वेश्चन, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, तो छह का सही उत्तर हो जाएगा प्रकाश के परिकिरणन के कारण।
छः का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, प्रकाश के परिकेंद्रण। अगला क्वेश्चन, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है? किस दर्पण के द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है दोस्तों? तो उसका आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी, अवतल दर्पण, है ना। अवतल दर्पण में वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, ठीक ना। ऑप्शन नंबर बी के साथ चल जाना। अगला प्रश्न, कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए किया जाता है? उसको अवतल, निकट मतलब अवतल दोस्तों, और दूर मतलब उत्तल, दूर को उत्तल और निकट को अवतल, ठीक है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी के साथ चल जाना है। बहुत ही शानदार प्रश्न है। अगला प्रश्न दिखाता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? तो विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाने वाला का नाम है दोस्तों गैल्वेनोमीटर, जिसको हम लोग जी से निरूपित करते हैं दोस्तों, गैल्वेनोमीटर। ऑप्शन नंबर एक के साथ चल जाना है आपका। अगला प्रश्न दो क्या कहा गया दोस्तों कि दाएँ हाथ के अंगूठे के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? दाएँ हाथ के अंगूठे के नियम को प्रतिपादित करने वाला था दोस्तों आपको यहाँ पे मैक्सवेल, ऑप्शन नंबर डी के साथ चल रहा है मैक्सवेल। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया कि विभवांतर का एसआई मात्रक, तो विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है दोस्तों? वोल्ट, ओम, एम्पियर या फिर कूलम। तो सही उत्तर हो जाएगा वोल्ट। विभव और विभवांतर का एक ही मात्रक प्रतिरोध का ओम हो जाता है ना, प्रतिरोध का। विद्युत धारा का क्या होता है दोस्तों? एम्पियर, विद्युत धारा है ना। और आवेश का क्या होता है? चार्ज का कूलम्ब होता है। तो याद रखिएगा चारों का चारों मैंने बता दिया। ऑप्शन नंबर एक के साथ चल जाना है ग्यारह का। निम्नलिखित में से किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो प्रतिरोध का जब मान बढ़ता है दोस्तों वो श्रेणी क्रम के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना है। किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो ए में श्रेणी क्रम। प्रतिरोध अगर धारिता पूछता दोस्तों, धारिता पूछेगा धारिता, तो ये समांतर क्रम हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे प्रतिरोध है तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलना है हमको श्रेणी क्रम। अगला प्रश्न देखते हैं कि चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति होती है। तो चुंबकीय बल रेखा की जो प्रकृति होती है दोस्तों वो आपको काल्पनिक होता है ना, क्या होता है? वर्चुअल, यहाँ पे इमेजिनरी होता है दोस्तों, काल्पनिक। अगला प्रश्न, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है, तो एक किलोवाट घंटा जो बराबर होता है दोस्तों ये होता है आपका थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर सिक्स जूल के बराबर। एक किलोवाट आवर बराबर थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस के power six joule, option number C के साथ चल जाना हमको। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नवीकरणीय ऊर्जा का जो स्रोत है दोस्तों ये आपका हो जाएगा सौर ऊर्जा, है ना, सोलर एनर्जी एक नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है जो लाखों करोड़ों वर्ष से हमको ऊर्जा प्राप्त होती रही है। अगला प्रश्न, कौन सा लेंस को अपसारी लेंस भी कहा जाता है? अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं दोस्तों, और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना, इसको अपसारी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना हम लोगों को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया आपका कि प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन सा है? तो आर बी जी मतलब red blue green, red blue green, option number D के साथ चल जाना है दोस्तों। उपरोक्त सभी ये प्राथमिक वर्ण है, मतलब प्राइमरी कलर है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी के साथ चल जाना हम लोगों को। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र का रंगीन भाग होता है? तो रंगीन भाग की अगर बात करें दोस्तों तो वो होता है आपका दोस्तों कौन सा बताओ? रंगीन भाग आयरिस कहलाता है। क्या कहलाता है? आयरिस। ऑप्शन नंबर डी के साथ चल जाना है हम लोगों को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एक एच पी बराबर क्या होता है? एक एच पी बराबर होता है दोस्तों 746 वाट के बराबर। ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना है, राइट आंसर हो जाएगा 746 वाट। अगला प्रश्न है कि विशालक शीशा मैग्नीफाइंग ग्लास जो होता है वो क्या होता है? तो विशालक शीशा जो होता है दोस्तों मैग्नीफाइंग, जब भी मैग्नीफाइंग की अगर बात करें दोस्तों तो वो आपका हो जाएगा यहाँ पे उत्तल लेंस। क्या हो जाएगा? उत्तल लेंस। ऑप्शन नंबर बी के साथ चल जाना है 20 का। अगला प्रश्न, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो उसमें गतिशील जो कण होता है वो इलेक्ट्रॉन कहलाता है। क्या कहलाता है? इलेक्ट्रॉन। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चल जाना है 21 का भी। 22 एम्पियर घंटा मात्रक है, तो एम्पियर घंटा मात्रक हो जाता है दोस्तों आवेश का हो जाता है। क्या? चार्ज का, याद रखिएगा चार्ज का है ना, और सिर्फ एम्पियर विद्युत धारा का, एम्पियर घंटा लगा देंगे तो आवेश का। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक वाट के बराबर है? तो एक वाट जो बराबर होता है दोस्तों वो आपका जूल प्रति सेकेंड होता है। तो 23 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जूल प्रति सेकेंड, मतलब एक जूल प्रति सेकेंड को हम लोग एक मात्रक एक वाट बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना है। अगला प्रश्न, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर। काफ़ी सिंपल सिंपल प्रश्न पूछे जा रहे हैं दोस्तों, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए ताकि आपके दोस्त लोग भी 100 में 100 लेकर आए हैं ना, 80 में 80। चलिए अगला प्रश्न, 40 में 40 ऑब्जेक्टिव सही करके आए। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस जो है दोस्तों O two, N H three ये सब नहीं है, सी ओ टू है, मतलब carbon dioxide gas global warming के लिए रिस्पॉन्सिबल है। शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया? तो शरीर में अगर भोजन पच जाता है दोस्तों तो उसको, उस अभिक्रिया को हम लोग बोलते हैं उपचयन अभिक्रिया, ऑक्सीडेशन। ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना है। कली चूना पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया होती है। कली चूना पर जब डल जल डालते हैं दोस्तों तब, तब कौन सी अभिक्रिया होती है? तो 27 का सही उत्तर हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना है। निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो सबसे अधिक अगर अभिक्रियाशील की बात करें दोस्तों ये चार ऑप्शन में से कहा गया कि C U H G A G A U, तो 28 का करेक्ट आंसर हो जाएगी दोस्तों सी यू है ना, कॉपर, ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना है। चलिए अगला प्रश्न कहा गया है दोस्तों आपका, अगला प्रश्न है दोस्तों चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो रासायनिक सूत्र यहाँ पे चूना जल का हो जाएगा दोस्तों आपको सी ए ओ एच का होल टू। तो 29 का सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सी ए ओ एच का whole two, option number D के साथ चल जाना। अगला प्रश्न, कोई विलयन लाल लिटमस पत्र को लाल कर देता है। क्या क्वेश्चन है दोस्तों? कोई विलयन लाल लिटमस पत्र को है ना लाल कर देता है तो क्या होता है दोस्तों उसका उस पीएच मान वो 5 का लाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों आपका 30 का क्या हो जाएगा, 30 का डी, सॉरी 10 और 11 दोनों हो जाएगा दोस्तों, ए और बी दोनों, क्योंकि यहाँ पे क्षार वो कहलाएगा, क्या कहलाएगा दोस्तों क्षार है ना, क्षार कहलाएगा दोस्तों। जो लाल लिटमस पत्र को नीला कर, नीला कर देता है वो उसको क्षार बोलते हैं, और 7 से ऊपर मान होता है ना, 7 से ऊपर, तो 10 और 11 दोनों हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए और बी डी करेक्ट हो जाएगी।
एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बॉन्ड होते हैं? तो एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच दोस्तों तीन सहसंयोजक बॉन्ड होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ चल जाना है इकतीस का। अगला प्रश्न देखते हैं, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? तो ग्लूकोज का सी बारह H C six H twelve O six, thirty two का ए करेक्ट हो जाएगी यहाँ पे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया आपका उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं। तो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण जो कहलाते हैं दोस्तों, तो थर्टी थ्री का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा साबुन। अगला प्रश्न देखते हैं, सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को क्या बोलते हैं? सी एच को एल्डिहाइड बोलते हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर थर्टी फोर का एक करेक्ट हो जाएगी, याद रखिएगा, ठीक है ना। और एल्कोहल का ओ एच होता है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कीटोन को तो पता ही होगा सभी को। आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की जो परमाणु त्रिज्या जो होती है दोस्तों वो क्या होती है? तो वो घटती है। क्या हो जाएगी? घटती है। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाना हम लोग को। थोड़ा सा फास्ट करते हैं दोस्तों, ठीक है ना। अब कहा गया कि तत्वों को अधातु गुणों को बढ़ते क्रम में सजाए, मतलब सबसे कम वाला पहले, उसके बाद ज़्यादा, उसके बाद ज़्यादा। तो सही उत्तर यहाँ पे थर्टी सिक्स का जो हो जाएगा दोस्तों वो lithium, beryllium, carbon, oxygen, fluorine. Option number B यहाँ पे बढ़ते क्रम में हो जाएगा अधातु गुण के। सिलिकॉन क्या है? तो सिलिकॉन एक उपधातु है दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमको सी के साथ चल जाना है। सिलिकॉन क्या है? एक उपधातु है। कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत धनात्मक तत्व है? तो विद्युत धनात्मक तत्व की अगर बात करें दोस्तों तो ये आपका सोडियम हो जाएगी, जो मोस्ट यहाँ पे रिएक्टिव एलिमेंट होते हैं। अगला क्वेश्चन, टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया? तो टिहरी बांध का निर्माण दोस्तों ये उत्तराखंड में किया गया है। बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस धातु को किरोसिन में डुबो कर रखते हैं? तो वो सोडियम होता है दोस्तों, एन ए को हम लोग किरोसिन में डुबो कर रखते हैं। चलिए दोस्तों अब हम लोग यहाँ फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि अपमार्जक से बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं अपमार्जक से? Surf Excel, shampoo, easy Surf या फिर उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर इकतालीस का डी हो जाएगा दोस्तों, उपरोक्त सभी, मतलब अपमार्जक से, डिटर्जेंट से सारी चीज़ बनाए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सौर सेल में किसका उपयोग होता है? तो सौर सेल में जो उपयोग की जाने वाली चीज़ होती है दोस्तों सिलिकॉन का उपयोग करते हैं, उपधातु का, ठीक है। देखिए दोस्तों अस्सी क्वेश्चन मैं आप लोग को बता रहा हूँ, अस्सी प्रश्न, आपको इसमें से चालीस में चालीस लाना ही है, ठीक है ना, अस्सी में चालीस। और मैं आप लोग को लघु उत्तरीय प्रश्न भी बताऊंगा जो आप सभी के एग्जाम्स में यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन डायरेक्ट देखने को मिलेंगे, तो इसलिए एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहिएगा। कहा गया कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है? सीएनजी का दोस्तों हम लोग नहीं करते हैं, एलपीजी का करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग बायोगैस का करते हैं, कोयला का करते हैं, लेकिन सीएनजी का दोस्तों हम लोग खाना बनाने के उपयोग में नहीं करते हैं ईंधन के रूप में। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों? ए यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी थ्री का ए हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए फोर्टी फोर देखते हैं, two C U plus O two जो बनता है टू सी यू ओ, क्या हो रहा है दोस्तों इसमें, क्या हो रहा है आपको? ऑक्सीकरण, अपघटन, औदासीनीकरण या फिर विस्थापन। तो यहाँ पे हो रहा है दोस्तों ऑक्सीकरण, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ऑक्सीडेशन।
अगला प्रश्न फटाफट करते रहिए दोस्तों, है ना, और कमेंट करते रहिए आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है? तो संतुलित समीकरण नहीं है, देख लो भाई ऑप्शन में कौन सा संतुलन नहीं है संतुलित। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, P B N O three का होल टू, ठीक है ना। देखिए पी बी ओ, चलिए टोटल छः गो आना चाहिए ना ऑक्सीजन, देखिए तीन दूनी छः तो एक दो दो चार पाँच ही है दोस्तों, तो यही आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी जो संतुलित नहीं है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? तो उदासीन विलयन का जो पीएच मान होता है दोस्तों ये होता है आपका कौन सा बताओ, सात होता है। उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है, सात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन दुर्बल अम्ल है? तो दुर्बल अम्ल की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे फोर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा C H three C double O H, एक वीक एसिड है, ऑप्शन नंबर सी के साथ चलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि क्रायोलाइट अयस्क है, तो क्रायोलाइट जो एल्यूमिनियम का अयस्क है दोस्तों, जैसे बॉक्साइट होता है दोस्तों उसी तरह से क्रायोलाइट भी आपका किसका है दोस्तों, यहाँ पे एल्यूमिनियम का, ठीक है ना, ठीक है। लोहा का हो जाता है हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, इस तरीके से क्रायोलाइट एल्यूमिनियम का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों फोर्टी नाइन नंबर, कहा गया कि पोटेशियम की परमाणु संख्या, तो पोटेशियम की जो परमाणु संख्या होती है दोस्तों ये कितना होता है, तो ये होता है दोस्तों उन्नीस है ना, पोटेशियम कैल्शियम बीस, पोटेशियम का उन्नीस। फॉर्मिक अम्ल का आयुपेक नियम क्या है? तो फॉर्मिक अम्ल का अगर आयुपेक नियम की बात करें दोस्तों तो ये मेथेनोइक एसिड हो जाता है, मेथेनोइक अम्ल ऑप्शन नंबर एक के साथ चलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि इथाइल एल्कोहल का अनुसूत्र क्या है? तो इथाइल एल्कोहल का जो अनुसूत्र हो जाएगा दोस्तों ये आपका C two H five O H हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ चलेंगे यहाँ पे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि एल्काइन कौन सा है? तो एल्काइन यहाँ पे alkyne C N H two N minus two जो होता है दोस्तों, यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, ऑप्शन नंबर फिफ्टी टू का ए हो जाएगा सी टू एच टू है ना, सी टू एच टू। अगला प्रश्न देखते हैं कि चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे चीनी का रासायनिक सूत्र। एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बॉन्ड की संख्या कितनी होती है? तो एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बॉन्ड की जो संख्या होती है दोस्तों ये आपका होता है तीन, ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे फिफ्टी फोर का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों फिफ्टी फाइव नंबर का आगे कि शोषण के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज है, तो अंकुरित बीज होता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पे पचपन का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा अंकुरित बीज, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि मानव वृक्क किस प्रणाली का एक हिस्सा है? तो ये उत्सर्जन का एक हिस्सा है दोस्तों, मानव वृक्क मतलब किडनी, तो फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगी। पौधों में जाइलम जो है क्या किसके परिवहन के लिए? तो पानी के लिए दोस्तों, ज से जाइलम, ज से जल, ठीक है ना। भोजन के लिए फ्लोएम, फ से फूड, फ से फ्लोएम, फ से एफ से फूड, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा फिफ्टी सेवन का। अगला प्रश्न, शोषण के दौरान कौन सी गैस निकलती है? तो सी ओ टू गैस निकलती है दोस्तों यहाँ पे, तो फिफ्टी एट का ए करेक्ट हो जाएगी। मानव यहाँ पे मानव के द्वारा बताया जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए। फिफ्टी नाइन, फलों के पकने में निम्नलिखित में से किसके नियंत्रित किया जाता है? तो फलों को पकने के लिए दोस्तों यहाँ पे फिफ्टी नाइन का correct answer option number C हो जाएगा इथिलीन।
अगला प्रश्न देखते हैं साठ नंबर कहा गया है कि न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों dendrite, option number A correct हो जाएगी। अगला प्रश्न देखते हैं फिफ्टी सिक्सटी वन कि कौन सा आपातकाल का हार्मोन है? आपातकाल का हार्मोन एड्रेनलिन को बोलते हैं, ऑप्शन नंबर एक के साथ चलेंगे हम लोग। सिक्सटी टू देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन से अनैच्छिक क्रिया नहीं है, तो अनैच्छिक क्रिया नहीं है दोस्तों यहाँ पे वो हो जाएगा आपका कौन सा, सिक्सटी टू का बी हो जाएगा, अत्यधिक लार निकलना, ये आपका अनैच्छिक क्रिया नहीं है, ठीक है ना, अनैच्छिक। अगला प्रश्न देखते हैं कि मानव में गर्भ की जो अवधि होती है दो सौ सत्तर दिन होते हैं, मतलब क्योंकि नौ महीने नौ मंथ्स की होती है तो नौ गुने तीस, तो ये नौ तिया सत्ताईस, दो सौ सत्तर दिन, ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे। गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ था? तो गंगा एक्शन प्लान जो शुरू हुआ था दोस्तों ये आपको शुरू हुआ है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे हम लोग। मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन विधि होता है, मुकुलन द्वारा, तो मुकुलन द्वारा जो होता है दोस्तों वो ईस्ट में होता है, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे। सिक्सटी फाइव का correct answer option number A. निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? तो श्वसन तंत्र से संबंधित जो है दोस्तों ये आपका हो जाएगा यहाँ पे टीबी, ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे हम लोग। अगला प्रश्न देखते हैं कि मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में से किसका पाचन नहीं कर पाते हैं? तो ये दोस्तों सेलुलोज का जो पाचन वो नहीं हो पाता है, तो सिक्सटी सेवन का बी करेक्ट हो जाएगी यहाँ पे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया है कि ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या है? तो ब्रेन हेमरेज का जो मुख्य कारण है दोस्तों ये आपको हाइपरटेंशन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगी। सिक्सटी नाइन देखते हैं कि निम्नलिखित में से परजीवी पादप का उदाहरण क्या है? तो परजीवी पादप का जो उदाहरण है दोस्तों ये आपको हो जाएगा यहाँ पे कसकुटा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सिक्सटी नाइन का बी करेक्ट हो जाएगी। हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है किसके द्वारा? तो हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप जो किया जाता है वो निलय के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी सत्तर का हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि क्या है? तो हाइड्रा में अलैंगिक जनन की जो विधि है दोस्तों ये मुकुलन है, ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे यहाँ पे। जनन संचारित रोग है, तो जनन संचारित रोग जो है दोस्तों यहाँ पे सिफिलिस है ना, एड्स, गोनोरिया, ये सारे हो जाएंगे जनन संचारित रोग, ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे हम लोग यहाँ पे। पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या है? तो पुष्प का सबसे बाहरी भाग होता है दोस्तों पुंकेसर, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सिक्सटी थ्री सेवेंटी थ्री का है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों बाह्यदल पुंज है ना, बाहरी का यहाँ पे पुंज, ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे सेवेंटी थ्री में। अगला प्रश्न देखते हैं, कहीं कहीं पुंकेसर भी रहता है, ठीक है ना, बाह्यदल पुंज यहाँ पे आंसर हो जाएगी। चलो ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होता है? तो ब्लड समूह ए में जो एंटीबॉडी होता है दोस्तों सेवेंटी फोर का करेक्ट आंसर ए बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया है कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नलिखित में से कौन नियंत्रित नहीं करता है? तो सेवेंटी फाइव का ए ऑप्शन इंसुलिन हो जाएगी। अगला प्रश्न है कि पादप वृद्धि हार्मोन है, तो पादप वृद्धि हार्मोन जो है दोस्तों ये आपका जिब्रेलिन है, ऑप्शन नंबर एक के साथ चलेंगे सेवेंटी सिक्स में।
सेवेंटी सेवन है दोस्तों कि हार्मोन स्रावित होता है, तो हार्मोन स्रावित जो होता है दोस्तों ये आपको अंतःस्रावित ग्रंथि से ऑप्शन नंबर एक के साथ चलेंगे यहाँ पे। मनुष्य के मुख्य गुहा में कितने जोड़े लार ग्रंथियाँ पाई जाती है? तो सेवेंटी एट का सही उत्तर हो जाएगा तीन, है ना, तीन जोड़े। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया आपका एंड्रोजन है, तो एंड्रोजन जो है दोस्तों ये क्या है आपका एंड्रोजन, तो एंड्रोजन एक मेल हार्मोन है, तो ऑप्शन नंबर एक के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न दोस्तों कि मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? तो ये मेंडल ने चुना था, तो अस्सी का यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, मटर के पौधे को। क्वेश्चन करते हैं शॉर्ट टाइप में दोस्तों आपको क्या कहा गया है, एक से आठ तक क्वेश्चन रहेंगे जिसमें आपको चार का ही जवाब देना है ना। चलिए हम लोग आठों क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। बहुत देखो मैंने आप लोगों को बताया था पहले वीडियो में प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन, ये दोनों में से कोई एक पूछेगा दोस्तों, चाहे प्रकाश के परावर्तन पूछेगा या फिर अपवर्तन पूछेगा, दोनों में से एक जरूर पूछेगा, ठीक है ना, तो याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न, जल और सीसा का अपवर्तनांक इतना है दोस्तों, तो उनमें से प्रत्येक में प्रकाश की गति ज्ञात कीजिए, है ना। तो जल और सीसा का अपवर्तनांक यहाँ पे दिया गया है और निर्वात में अपवर्तनांक, इस दोनों का यहाँ पे प्रकाश की गति चाल निकालनी है दोस्तों, स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया है कि प्रिज्म से होकर प्रकाश के अपवर्तन का किरण आरेख खींचिए। बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों, प्रिज्म से होकर अगर कोई जाता है तो खींच देना है बस आपको, है ना, तो काफ़ी सिंपल है और नाम लिख देना है यहाँ पे बैगनी ऊपर में लाल, इस तरह से। जीवाश्म ईंधन क्या है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। जीवाश्म ईंधन क्या है, इसके दो उदाहरण दे। विद्युत विभव से आप क्या समझते हैं, यह भी प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, याद रखिएगा। फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम लिखिए, या फिर आपको दाएं हाथ का नियम भी पूछा जाता है मैक्सवेल का। किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है, तीनों पे दोस्तों मैंने आप लोगों को प्रतिरोधकता वाला भी क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रतिरोध भी और प्रतिरोधकता वाला। नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन, दोनों में से कोई एक जरूर पूछेगा दोस्तों, याद रखिएगा। नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन में से कोई एक जरूर पूछेगा, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। और सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट थे, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सारे याद रख लीजिएगा, ठीक है। और इसके आगे के प्रश्न हम लोग काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आने वाला हूं दोस्तों, इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए जितने भी छात्र देख रहे हैं। चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।